कि चलो यह जो चाप्टर है करेंट एलेक्रिसेटी एंड एलेक्रोशाट्रिक्स है और फंडामेंटलों बेसी चाप्टर है और उस बार का आपने थोड़ा सा कहीं पे भी इंटरेट पे या तो कहीं पे भी नीट का एनलेसिस देखा होगा तो अनलाइक एवरियर इस बार एलेक्रोमागेडिसम में चे दर्वा आराओं एटीन कोश्चन सा कितने कोश्चन चे अठरा अठरा सार कितना होगे भाद तो यह जो और नो आराओं सेवेंटी टू मार्क्स प्रों वान सिंगल सेक्शन तो नारा उसम चाप्टर कितने छे ए आंडिदिमम एंडवल ऑसी करेंड एलेक्ट्रो इह माई नीएशं जैस और नो चैशन चाप्ट्र में से दर्वा आराओं यह गिंग है ज्योड़ थी कह यह साल यह सेक्शन में կह सेक्शन में से जाला कुश्चन और फिर मॉडर फिसेग्स में से दर्वा राओं एट प्र बाकि जो सेक्शन बचे हैं वो सेक्शन में से देर वर रेस्ट आपक्षिन तर इस ट्वेट हर साल आता है चार पाच चेक विश्चन और इस साल हीट में से दर वाद विश्चन पर बोलने का मतलब यह है कि आप लिमिटेड पढ़ाई करके डिपेंड नहीं करते उसके उ सेक्शन पढ़ा उसी साल वह सेक्शन में सब क्वेश्चन आगए तो आपका लग है किसा और हो बट ऐसा लग है आपको अपने बार में पता होना चाहिए कि जो करके जाते उसका उल्टाई होता ने एक्जाम में हमेशा सुबह को उटके जो प्षण छोड़ा है कि हमने ऐसा सोचा है कि यह तो नहीं ही आ सकता सबसे पहले बेपर में वह दिखता है जैसा और नो फजाता दूख होता है कि यह रहे यार पांश मिटे के लिए तो व कि दो सेक्शन को आप जाधा निगलेक करने का ट्राई करते हो वान इस मेकानिक्स और सेकेंड इस एलेक्ट्रमागनेडिजम मॉडरन फिजेक्स ही ओसिलेशन वेव अगरा मैनेज कर लेते हो कैसा ना कैसा फ्लूइज बगेरा इसा सिंपल है फॉर्म लागेज है आ जाता है बाट इलेक्ट्रमागनेडिजम एंड मेकानिक्स वाला जो सेक्शन है यह मुश्ट इसब निगलेक करने जाते हैं पर ऐसा मत करो आपको जितना आ रहा है उतना तो करो ही ठीक है सो दैक टेपर में ऐसा नहों कि कोई सेक्शन अगर बढ़के आया है और आप मार्स बूस कर हो जआ आएन आ रहा है अीं पुच्छन डिफिकल्ट है थोड़ा सा था बढ़ा बात लिए जो सेक्शन धिशितरोल था ना वह सबढ़ ईय और कियो यह और अप्ज और प्रोंम फिक्रोट शॉस्ग सब्सक्रम को इस wreckage स्वेशन इस में उरहां सब्सक्राइं करते है। समझा रहा है तो यह तीन सेक्षिन में इग्नोरंस नेगलीजन जादा होता है कि आप चैप्टर शोर देते हैं बढ़ अगर इसके क्वेस्टन्स आप एक्जामेनेशन में देखोगी तो वहाथी बेसिक फंडामेंटल क्वेस्टन होता है क्योंकि नेट के पेपर सेक्टर को तो सीवीज पर डायरेक्ट पॉस्टन था एक इन है उसके दो और तीनों सीरीज में आप और ली उसका अंसर निकाल सकते हैं बड़ इसके लिए क्वेसिक इनफॉमिशन होना चाहिए ना अभी आप दिफिकल्ट मान के ही क्वेस्टन चोड़के चले गए तो आता ही नहीं म यह दोनों चाप्र वैसे ही ऑनिसका रहा हैं एंड सेकंड इस एलेक्रोश्टर्ट जो मोस्ट आप देश्टूडेंट्स चाप्ट खत्म होते है तो इसको पहले ही छोड़ चुख चुख होते हैं तो थोड़ा सा स्केल बेस्ट रहें इस नोट अबर रिमेंबरिंग थिंस इस नोट अबाँ मगिख दो फॉर्मला एंड अप्लाइंग दो इसमें अपको सोचना पड़ता है यह मेटर्स सब्सक्राइब और अब इसमीड वह शॉल्भ करना अलग अब वह चैलेंजित तास्क है चैलेंजिन तास्क इसलिए क्ये यह आक दिए कुछ नएज जैसा होग कि एक concept है concept का derivation है और derivation के चार फॉर्मले चार कंडिशन है याद करो यह कंडिशन को दिखा देगा तो अपलाई ज़िए अब फिसे नहीं चले अब यह चेंज हो जाएगा अब सब थोड़ा सा स्किल्फुल आएगा कि आपको सर्किट को समझ आना चाहिए कुछ तोड़ा भ जितना आप उसको अच्छे से समझ सब्सक्राइब डेसिक Armen अपको समझ गया तो इसकी का जाहिए तो यह इना मिला किक्ट में डरारूं का सेक्षन है जो मोश्ट आप मीट्शों को पूछो तो ऑप्शन में शोड़ की जाता है क्योंकि नहीं होता है तो इसलिए आपको में यह कहूंगा कि mcq book लायो ना तो हर लेक्षर में आपको mcq book लेके आना है और हर लेक्षर में जितना आपको solve करने कहा जाए उतना आपको solve करके ही आना है अभी भी कहूंगा यह concept based formula based chapter नहीं है यह method application based chapter है कि ऐसा circuit आता है तो आपको ऐसे solve करने होता है ऐसे circuit आता है वह मैं आपको 10 बार करके क्यों ना बताओ आपको देखने पर वह ऐसा लगे है कि हाँ की कैसा ऐसा करना होता है बड़ जब हम खुद अपलाई करता है तब हमको समझ में आता है कि किदर गलर जारे किद अब तक आपको नहीं आना होगे अगर आप अप टूडेट चाप्टर को करते रहोगे कि यह चार कोशन बोला है चार को सॉल्व किया यह method apply करके तो पहला method भी याद होगा दुश्रा आपको समझेगा भी कि चल जा रहा है बस खाली उडाने गए तो चाप्तर आपको 0% अब यह चाप्तर को बहुत है तो पीज अंडर्स्टान बेसिक वेल अच्छा जापतार रहा है उच्छा जापतार रहा है उसको apply के से करते और वह apply करने के लिए simple चीज करने को थे क्या देना पर थेस और दिए अधियान दोबर साँवच्टे लोग बाकी साँ नेरे मेरे ठीक है तो नेक्सा अब देखो स्कूल टाइम पे थोड़ा बता पड़ाना करेंट के बार रहा है तो चलो के एंडिमेंट ने के करन्ट होता क्या को डिए बार करन्ट के च्छोल गयो ना बाई ऐसे शाक्टर हो हमें भी ता करन्ट इले दिए तो और नोंस तो क्या होता है क अर क्या और क्या वर इस रजिस्टंस सुन रहा है तो मुझे लाज बैंच अभी आपका बुच्को बन करके रख जोआ भाई बस हो गया उसका खुचका उसना चलते रहा है वह अशा अधिमेंगा रजिस्टंस एनिया बट रजिस्टंस क्या होगा यह कौन सा डॉमिन एफेक्ट चल रहा है यह इसको देख रहा हूँ उसको देख रहा हूँ चलते यह रहा है वाट डू मीन चलो अभी सुनें ओम सो क्या होता है वी इस इकल टू अरे जोट से बोलो ना वाई चा हो गया वी इस इकल टू टू स्य कुछ अब्र बुस्टेशन ओंतने होता है यह पोटेंशल ना पोटेंशल डिफिर्ट्स प्रू आपके पास अभी मुझे सब्सक्रा करना पड़ेगा यह तो जवाब नहीं आएगा प्लीज थोड़ा तो बताओ कुछ difference in charges which causes what कहां से कहां जाएगा flow कैसे होगा कहां से कहां होगा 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 तो direction higher potential to lower potential yes और Q flow ऐसी होता है और क्या आपको पता हो यह रेजिशन्स होता जिसके वैसे वो प्रोवाइब्स रेजिस्टन्स वो फ्रोवाइब्स ओपोज़ेशन्स दो फ्रोव अन देता है अरे आपको इतना चाह वो बोलत है कौन सा बंबारी करना आ ले आ रिदम अलग प्लानिंग चल रहा है जोड़ से बोलो ना नहीं पता जोड़ से बोलने बोला तो यह बोला नहीं पता है कौन देता है रिजिस्टन्स कि अधर कुछ औरस में फाल्स उमत रेजिस्टन्स पहुंद देता है तो रेजिस्टर अधर रेजिस्टर चलो रेजिस्टर देता है ना रेजिस्टर पहुंद अधर ना क्या करके रेजिस्टर देता है वो अधर रेजिस्टर प्रोएड कैसे करता है को पोलिजन उसके पहले क्या करता है अधर इसका एक सिंपल रूल क्या करता है मट्रिल में इस अधर पहले घ्रत करता है अधर चला आज अपसा चल गया स्कूल में बढ़ाएंगी अर्दम दिल लागे अधर पढ़ा सेव पंडिशन यांधर आपी अधर शूना भी आण से क्या होगा कैसा हमारा अप्रोच होगा विध्यान से सुनना कोई भी कुछ लिखने का निया प्रीज जब लिखने कहुंगा तो भी लिखना अइसा कुछ भी लिखना निया विखने कषानना विख में सिर्फ अलarner विखने कि का सभाइद वा अगा मतलु करा हो पर शर्फ का जब मनलतायTris का बूंप चार्ज वो क्या हो रहा है चार्ज वह इसलों को हमने का नाब धिया चार्ज का करण्ट डाड़ एलेक्रिक टारंट पर गया कि बेसिकली हम यहां पर चार्ज यूज करेंगे डाड़ वाड़ एक बेसिक सबसे ज़्याद अविलेबल चार्ज हमारे पास है वह कौन सा और हम बात करता है और चार्ज के दो टाइप सो पॉजिटिव चार्ज ना और सेकंड क्या होगा नेगेविश चार्ज यह सबसे बेसिक पॉप को पता है पॉजिटिव चार्ज का तर इस बॉट प्रोटोन और यहां प्या होगा अब जब मैं चार्ज की बात करता हूं यह प्रोटोन एलेक्ट्रोन जो है यह दो तरीके से विएक कर सकते हैं कि सबसे पहला क्या चार्ज विए ड्रेश्ट और से कैस्व होता है तो पुछन बहुत देता है कि सब्सक्राइब कर सकता है एक बूरिष कर सकता है अगर आपको फील का मतब याद हो तो फील्ड एफिक्ट होगा है तो फील्ड एफिक्ट होगा कि नाट इस कि अधिक्रिट इस वाट इलेक्रिट पर यहां पर हमको चार्ज रेश्ट है इसमें इंट्रेस्ट नहीं चार्ज रेश्ट पर होगा और वह कैसा इफेक्ट देगा इसका हम दिस्केशन करते हैं इलेक्रोशाटिक यहां पर चार्ज करने वाला है और जब चार्ज का मोशन होता है I am going tofoot-be-motion of charge philosophy of Chargers कि Michisöl प्रेल चारज किया कर रहती है अब है थो कि और चीज़ आज़दी चार्छिस जब भी मोशन उसकता है थो वह मोशन कभी डिस्कलेट इसा नियुकर चला रुका चला रुका चला रुका रुकर इसम नहीं हो पनिए और कोई भी प्रिजिए ठीज को बनैट संद्राइड और आतिया थे थेना है ब्हुष नुष नुष नगरा alan थे एंब का यहीं सिर्ण खास कि गो बुष सब्स्राइड ऱ्म संद्राइड ध्यर्तों एलेग था कि अल해서 अब होता क्या है कि जब ये चार्जिस फ्लो करते हैं और ये करण आता है इलेक्रिक करण वेन दा चार्ज फ्लो ये फ्लो आफ चार्ज को हम बहुत जगा पर बहुत अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हैं आपको हमारे काफी हल्प करता है उसी के स्टेटी क्या गएक अचार्ज करते हैं करण करते हैं कि यह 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 दिन वेचार्ज इंट के लिए जागे आएगा कैसे काम आएगा क्यों काम आएगा क्यों हमको चार्ज को मोशन करवाना है वाइ इस नेसेसरी फोस इस रिक वाइर पाइए चलो, can anyone of you tell me, कि जब मैं चार्जे से मोशन कर वा रहा हूँ, when the charges are performing motion, इसका एक basic health क्या होगा हमारे में, जब मैं चलो मैं पर चार्जे है, एसे 100 ऐलेक्टों मैं सो चार्जे है, मैंने इसको भगा एक जगा, they are running, they are flowing, होगा ना ये, क्यों तरफ करना पड़ा किया यह क्यों करना पड़ा गया अगल या और जी प्रोड्यूस करने और रॉंग वर्ड यूज कर लिया लिए बेद पुरे नेचर के ही अगे शले कई रिप कौन्सी दुनिया में नेचर अप्रोड्यूस कर सकते हो जो इनर्जी चना इजर देट ना वाई उठके जाओ स्कूल क्या तो फिर बैठ जाओ कि तर तो फिर आपको देवी बना के उठाएगा और क्या वे अनर्जी बना रही हो गरें क्या है? अनर्जी और सलेट ना खाएगा है तो इससे क्या होगा एनर्जी परोड्यूस होगा ? एनर्जी दिर्श्राइग drive and times तो जब चार्जर्जर्जेन्स मॉशन करेगे अलेट्प्रोत मोशन करेगे तो झाले की बनाःट entire बोले जब भागेगा नाग्य अग्तो करेगा अपने साथ क्या लेकिया भागेगा ? अजै अब.. यह एनर्जी कौनसा करने से एनर्जी इस कॉल्ड आज एलेट्रिकल एनर्जी कौन सा एनर्जी होता है जो कौन पॉइंच करता है चार्ट इस और नहीं तो जैसे हमने अलग-अलग चाप्टर में अलग-अलग पॉंफ एनर्जी कुछ स्टड़ी किये है एना हीट का सेक्शन पढ़ा उसको कौन सा कि एनर्जी के फ्लोओ हो रहा है औरहीं lequel झीट फ्लोओ को अमृूगs कर्ण है आप ऐना वैसे यहां पर हम लेक्ट्रिक्वलेल्स किसके पास होता है चार्ज इसों साइसके पास कि रोघ्या मैं चर्ग में जो ममग हां वानपोईंटरiones को दूसरे पोए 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 अरजी को ट्रांस्फर करेगा ना इसको इसहां मरब आपाया ने ये सब इसपर चल रहा है एलेक्टिक अरजी करना ना येसो और नो अर्य करें आप एक पॉए इसको बाते हैं और चार्ज चर्जेश्ज दो रोगा तो हम आपने साथ इलेक्टिकल जो लेक्गा वंद रांसफर करेगा वह दो इसम्जेशL है कि आप एलेक्ट्रिकल एनर्जी को कोई भी पॉर्म में कर सकते हो जैसे यह एक लाइट लगा हुआ लेडी लाइट लेडी बलभाया ना तो यह आपको क्या दे रहा है लाइट एनर्जी बड़ चल किस पर है करेंट ना मतलब देखो यह स्विच के तूरू चार्ज भाग इसका मतलब क्या है कि वह तक है तो और यह रेक्रिकल और ऐसे वह अपके साथ आशिक्ति यहां है और किसम करणड होगा एक अरे हमारे गर्पे एर कंडिशनर यहां पे एर कंडिशनर है इस और नो सब किसम चलता है इलेक्रिशिटी पे सब किसम चलता है एक्रेंट पर सब का रूल कर दो दीविज पर नजीना ना अब इसको यूज करके क्यांजरेटर में भी कूलीग ही वह रहा है है किसके वैसे और हो रहा है किसको वह रहा है थैसकर फूर टाम कर रहा है तो इलेक्टिक तो किसके वैसे है जो इलेक्रिकल एनर्जी को कनवर्ट कर रहे जिसमें है कि इनर्जी यह रहा है यह रहा है और आप वाटर के फ्लो से अगर एलेक्रिकल एडिकल एनर्जी करना चाहओ तो तैसे होता है तो तैसे होता है इस और नो से नो कोई फीर आपके रहे आपकी करी और रहे ना उसमें प्रीकल फ्लो इसको आप यहां पे वॉटर वाटर आया तर्वाइन जाब में कॉमा आपका रहे जी मेकेनिक और जीए और यही मेकानिकल जी दिस अगड़ रुआ, इलेक्रिकिल इनर्जी जोनों पॉसिबल है आया ना, अधो गेटिंग मैं पॉइंट तो इस तरी किसे चलता है तो बैसिकली हम को क्या समझना रहा है कि इलेक्रिकल इनर्जी कैसा इनर्जी है जिसको हम अलग-अलग मशीनली के थू, अलग-अलग प्रोसेसिं से थू, इन्टो मैने दिफ्रेंट फाम्स अणर्जी तो यह मार वा काम का हुआ है अल्मोस्ट हर जगा पे हम इसको यूज करता है तो हमारा जो लाइफ चल रहा है वो जो एनर्जी तो हार तरह नहीं किया है तो इस चाप्टर में बिशिकली हमारा नोच को समझेगा रपस क्या है इस चार्जिसस चार्जिसको लो चार्जिसको अनर्जी बहुँ है के वह ही energy लेके चार्जिश भागेगा फलोौ करेगा इलेक्रिक करेगा और वह एNERजी को हर जगा जाके टिस्टृुट करेंगा जो पडिक्र दिवाइस के अटिर जाएगा उसके प्रोसेसंग के हिसाब से या यदि qonversion होगा, तो device work होगा, यहाओ त इस व थे ली साथ इन ऐलेक राये, परकोस हमझ गया, तो हम flow of charge, यह electric 라का का काम किया है, what is the electric current, can I say itis medium of transfer of energy 撇स इनेजिकDalgine, LOOK Richer你說 11ian American so it is a medium of transferCCO इलेक्ट्रिकल एनरजी तो इसमीडियोम आपना स्वेर और एलेक्ट्रिकल एनरजी सही है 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 लो समझ गया सबको चलो आपको एनरजी ट्रांसफर करना है किसके हेल्प से चार्जेश चार्जेश आपके एनरजी को लेके भागेगा बट चार्जेश जब एनरजी को लेके भागेगा तो उसके पहले आपको क्या चार्जेश चाहिए है ना एनरजी को लेके भागने कौन वाला है चार्जेश पर उसके पहले आपको क्या चार्जेश आपके शुर्व पाता सकता है मूझे थोड़ा सब्सूंके बोलना वरा वशे घ्यान से लिए हम चार्जेश को वाप पी श्टोर करते हैं वेर दूब सोंद चार्ज वेर दूबी स्टोर दर चार्ज है बैटरीज ना और क्या होता है तै यह सर नो और है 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 यह सब क्या है में तो यह सब क्या है यह सब क्या है है और साथ हम आप बेसिकली यह कहते और जब यह श्कार्ट मनलती है तर्वाइनु घैस्कि दाउन दाउन है मतलब क्या अंब्स छो टार्फ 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 मतलब लगना अजय होता क्या इतने इनफ चार्ज़ आपको देन वारिए वो चार्ज इतने देबारी कि वह सीफ में नहीं है विजुका मोज़ा पेडिकूली एनर्जी में मुठें करहें जिसे का स्टार्ट हो जहाएं ii सब्सक्राइब इसको उस्ट करने पुसिश करते जग कर दो दो श्यांक ना को या वाज आती है ना पुछ या और जो आन को स्टार्ट करने की नहीं आप तो पहले आपने स्टाइट करने का ट्राइब यह वह यह भी घाया है तो चैप्ट प्रोइडिंग फाइफाई जूल ना ऐसा करकर करकर तो ट्वेंटी जूल था वह दे दिया ना कितना हो गया जीरो पता है इसके अंदर एक वी परसंट एनर्जी बाटी और यह होता है यह में जब आप कार का हैडलाइट वान रख देते हो ना तो आप देखाएगे ने से कभी और का हेड़ाइट ओन रग जो रागवर सुबा का स्टार्ट नहीं होगी यह कार के एनर्जी ना बंद गाड़ी में वह आउन है आपको बुलाना पड़ता है अपने एक्स्टर्नल बैटरी से आपको चार्ज करता है और वो जब चार्ज होता है उसमें एनर्जी आता है तब जाके आपकी कार्श चार्ट होगी देखाएगे नहीं कभी ऐसा निकलते हो घर के बार सब किसका खेल है एलेक्ट्रिकल एनर्जी और उसके लिए आप का यूज करते हो चलो यह चाप्टर में हम के पासिटर का बात नहीं करने वाले यह चाप्टर में हम सिर्फ बात करेंगे हैं सेल्स का और बैटरीज लुए पूरा इंशिट्यूट चलाना है इनवर्टर पर इंवर्टर में भी क्या होता है बैटरीज होती है अभी यह पूरे इंशिट्यूट को चलाने के लिए और यह चाप्टर में समझ जाओ तो अगर मैं यहां पे लिखूँ के वे डूआ स्कोर चार्ज वे डूआ स्कोर इलेक्रिक्रिक अनर्जी को आपका अंसर क्या होगा इस इस तर्वाइन को यह धूश्य को जर्णेर करते अपर फार्णेटर नहीं हो गया डायनमौ हो गए तर्वाइन हो गया यह क्या कर रहा है यह कृश्य को लिख करने लुख कर देंडेक्रिक आटर्ञ है पूर जेनरेटर है स्कूल टाइम पर थोड़ा बत पड़ा हो अब उसका वर्गी है ना फिर डाइने मों होता है फिर टर्वाइन होता जो भी एक्जामपल दिया इनका काम क्या है जगे पर मेकैनिकल अन्वर्ड करना किसमें इलेक्ट्रिक अनर्जी तो सेल बैटरी वगरा में स्टोर करके रखे अब सेल बैटरी वागरा का भी वर्किव आपने सीखा होगा इन केमिस्ट्री उसमें आप जैसी के लीए क्या करते हो चैंबिकल इंटू इलेक्रिक अनर्जी ना अरे सुनते हों कि एलो उसमें बेसिकली क्या कंड़ोता है चैंबिकल एन टू अरे ड्राइस इल भी होता है है ना सल्वीशन वाला भी होता है एलेक्रोलेटिक से लेन ओल येस और नो ये केमिस्ट्री पढ़ाए के नहीं ऑपर सेल्फट वगेरा है लो अच्छा हो यार आप लोग अब तक नहीं हो है भी पढ़ाना पड़ेगा जाने दो यहां तरको सेल्फ में किसका अनर्जी इन्टू इलेक्रिज बैट्रीज में भी से इलेक्रिज इन्टू डाइनेमो हो गया तरवाइन हो गया जन्रेटर हो गया इसमें आप क्या कन्वर्ट करते हो मेकानिकल एनर्जी इन्टू इलेक्रिज जब भी जन्रेटर चालो होता है बड़ा सा वाथ आता ही नहीं घूमने का तो वह घूम रहा है न अंदर मशीन क्या प्रोड़िस करना मेकानिक एनर्जी और वह ही मेकानिक की संदूर हो रहा है यह सब आपके सोर्स है क्या स्टोर क रहे सो गए वाई बोड़ा है और से बैटरी यह जो है यह बेसिकली कौन से प्रिंसिपल काम करता है तो कानोर्ट chemical energy to electrical energy chemical बेसुना होगा आपने copper sulphate में अगर अब एलेक्ट्रोस को दालते हो तो उसमें से ions produce होते है kate ions, ni ions, एक जिए पर फिटोर होगा kate ions, एक जिए पर फिटोर होगा ni ions, एक होगया higher potential, एक होगया lower potential, there is a potential यह पूछ रहा हुआ है उसी को बोलते से बाबा बोट डेंजर लोगों पेशन्ट को बताना पड़ेगा क्या इलाज करना है पेशन्ट को बीमारी बताना पड़ेगा यह हुआ है बताओ क्या करना है पताओ लीशाज हाच नहीं यह तो बोलो बैसक्री किस में को बृट टेमिक अन совсем आप अजब हो प्रस्फ्ट अपना सक्जशक्रों करा ला-एंर यह रहा है यह और यह द्वाट्री अधर है आपको podcast 2 अधर फ्लोग नहीं हो सकते हैं वो चार्जेस को आपको एक पर्टिकुलर चीज प्रोइट करनी पड़ती है बोलो क्या होता है हाँ इडिस पॉटेंशिल डिफरेंस सुनाए कभी यह अगर पोटेंशिल डिफरेंस नहीं होगा तो चार्जेस के नोट फ्लोड देर गिलों एलेक्रिक करेंट यस औ इसका मतलब क्या अंडिस्चांट कर रहा है कि अगर आपको कुरेंट एलेक्रिक सांध को संभी है कैसे वॉटर फ्लोड प्लोड सेम तरीके से चार्ज की फ्लोड अगर मान लो वाटर में मैं पोटेंशिल डिफरेंस के आगर वर्ड यूस करो हाइड डिफरेंस मैं अगर में हाइट डिफ्रेंस क्रियेट नहीं करता है तो मिल्द वाटर फ्लोव नहीं ना वाटर फ्लोव अगर पानी एक ही लेवल पर होरिसोंट लेवल है ना ऐसा है पूरे रूंग में भर दी है कर दिया एक हाइट को नीचे कर दिया तो विदाउट एनी इंपुट फ्रॉम माई साइड वाटर अपना फ्लोगा तुकि आपने क्या किया है पोटेंशिल सरी एक हाइट डिफरेंस क्रिएट किया ना जिसके वैसे वाटर फ्लोव रहा है फॉम हाइए पॉइंट तू लोवर पॉइंट जैसा और नो तो एक हाइए पॉइंट से लोवर पॉइंट क्या फ्लोव होता है वाटर अगा समझाए और यह आप इसके कुछ कर रहे है यह एक नेशर का लोग है कहीं पे भी कोई चीज हायर होगी कोई चीज लोर होगी हमेशा फ्लोग का फ्रम हायर टो जैसे अगर मैंने एक्जामपल दी है कि मैं एक डियो लेता हूं पर्फ्यूम और इस प्रेइट यह पराबर है अब उसमें से जो मॉलीकूल से न है यह एंगर पांटी का सक अगया हम्राइशन तो दूसरे यहां पर यहां पर क्या है इंद यहां पर क्या है लोगानिट ऊक्यां परणाटेश felic सब्सक्राइब काया आइव ने का हैлемर्स dette सब्सक्राइब करें तो नेशर में ऐसा आ जाता है कि अगर ऐसा डिफरेंस आया तो वह नेशर उसको बैलेंस करने का ट्राइब करता है वह और यह बैलंस करने में कीज़ें क्या होती है तो कहीं पर विदेखो नाव अग्यार मैं ऐसा भी किया यह मैं यह रूम में बहुत सारे बॉल्स बढ़ देता हूं और यह रूम को पाक कर दिया ना अभी बॉल्ट अभी रूम के अंदर हैं तो कहीं से भी अगर मैं ने कि निकल जाएगे ना सब क्योंकि यहां पर क्या है तो यह क्या है तो यह नेशर का रूली है कोई भी चीज को फ्लो होना है तो आपको एक हाय रेंड आपको एक लोवर एंड निकान नहीं पड़ेगा जैसे अगर ठीट एनर्जी फ्लो रहा है तो एक एंड कैसा होना चीए हाई टेंपरेचर एक एंड कैसा होना चीए लोवर तेंपरेचर बहुत्स आपने अगर टेंपरेचर सेम हो गया कॉमन लोगया तरिजनाव अच्छश को यह वैसे ही एलेक्रिक करण्ट के के लिए भी बोलो एलेक्रिक करन बेसिकली क्या प्लो अब चार्ज न अगर चार्ज फ्लो हो रहा है तो चार्ज इसके पॉइंट से क्या फ्लो होगा चार्ज क्या Чार्जिक्स में चार्जिञ जहां पे जादा है उसे का है और चार्ज जहां पे कम है उसे कार जानलोर पूंझिग क्या कएर पूर depends सबस्क्राइब करें अगर यह पोईंट पर यह पोई पिपोटेंशिल दिफरेंज वह पोटेंशिल दिफरेंज वाद यह वाद बद शीरो तो नहीं होगा तो एक चीज़ आद रखना है जब भी आपको तो इलेक्रिक करन्ट चाहिए, what do you need to create? Potential difference. Age of charges? ज्यादा. Age of charges? कहाँ. तो क्या flow होगा? Charge. तो आप यही तो करते हो. यह cell में, batteries में आप यही करते हो. अगर आपको समझता होगा, what do you mean by positive charge? Can I say absence of electron, na? And what do you mean by negative charge? Presence of electrons, हाई है. तो positive charge वो होता है, जो electron deficient है, बराबर है. और negative charge वो होता है, जो electron है ला, जिसके पास. कैसा और नो? तो मुझे क्या flow कराना है? बोलो, basically मिरे पास सबस्दाद है, क्या electron ना? तो अब मैंने क्या किया? जब यह chemical मैंने बनाया, और chemical solution मैंना, उस पर electromagnetic solution जो बना, उसना आप कहते हो ना, कि दो रोर्ज होते हैं ना, एक पर कौन सा चार्जित आता है? एक पर कौन सा आता है? तो एक क्या बन गया? electron deficient. और एक क्या बन गया? जैस और नो, electron rich ना, तो बोलो, क्या हुआ? difference आए कि नहीं? इसका electron का, charges का, potential का है ना? तो क्या flow होगा? charge ना, from 1.2, charges flow रहा है, मतब क्या आएगा? और वह electric current कौन सा energy लिके भाग रहा है? electrical energy. तो chemical energy किसमें कर नड़ हो रहा है? electrical energy. समझाए, तो कहीं पर भी आप याद रखना, कि अगर potential difference नहीं है, there can be no, there can be no, तो अगर मैं ऐसा भी कहूँ, potential difference पतर क्या देखो ऐसा, यह point B आत रुपा, circuit मुवत काम आएगा, दो point मेरे पास, A और B, सही है? मालनों, इसका potential भी B है, इसका potential भी B है, तो बोलो, इंजी पूझे, potential difference कैसा है? तो अगर यहाँ पे, एसा कुछ connection भी है, क्या रखते हैं, आपको यह part में, will the charges flow, will the current flow, तो यहाँ पे current का वाली कितना होगा? कितना होगा current का वाली? Yes or no? तो अभी देखो, आगया कि जाँ, circuit solve करेंगे ना, ऐसा कोई भी line, जिसमें current कास होता, उसको में कहते हैं, क्या कहते हैं, यह branch की through current जाना है, हाँ ना, तो अगर मुझे कोई भी branch के through current को अलाउन नहीं करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वो branch के, जो दो पॉइंट से वो connected branch, तो पोटेंशल लिगनेंस कितना करना पड़ेगा, तो current कितना हो जाएगा, वो branch के through current नहीं pass होगा, clear है यह, समझ गया, fine, तो next है, next point देखा अगर यहां पर लिखूं मैं, यह सब छोटे-छोटे points है, but it will build up your chapter, और आगया कि बहुत क्राम आने वाला है यह सा, so what do I say, for electric current, for flow of charge, for electric current, for flow of charge, what is necessary, potential difference, delta V, without potential difference, the current is 0, चलो, clear है, तो charge चीज़ा बता दिया भी तरह, यह chapter में किसे डिल कर रहे है, charge है, charge in motion में, और motion of charge is called as electric current, flow of charge is called as electric current, why do we require electric current, because electric current is medium of transfer of electrical energy, सही है, fine, अब एक electric energy में, यह ताकत है कि वो किसी में भी बीड़ी, convert हो सकता है, बट यह electric energy में को शोर करना है, उसके लिए हम लोग क्या उसकरता है, cells, batteries, capacitors and all, यह शाप्टर में हम लोग यूज़ करने वाले क्या cells है, batteries, जो कौन से प्रेंजिल लोग काम करता है, तो convert chemical energy into what, electric energy, और बोलो कहीं पर भी अगर मुझे charges को flow करवाना है, electric current चाहिए अगर मुझे, तो बोलो सबसे necessary क्या attract rate करना, potential difference, तो nature काई law है, किसी भी चीज़ को अगर flow करना है, तो वो एक same balance cell पर flow नहीं हो सकता है, एक higher energy और एक lower energy, तो हम लोग एक battery में, एक cell में higher energy and lower energy कैसे create करता है, एक end ऐसा होगा, जिसके charges जादा है, electrons जादा है, एक end ऐसा होगा, जिसके electrons कम है, तो electron कहाँ से आफ लोगा, प्रॉम जादा वले end से, कम वले end ते ना, और क्या constitute करेगा, अगर बोलो, अगर यह potential difference 0 है, इसका मतब यह है कि दोनों पॉइंट पे charges लाएं जादा, तो कोई भी flow नहीं होने वाला है, चलो, भी अंडेस्टान जादा, यह सबसे basic information, चलो अब आपको बता को एक, पॉइंट पे ध्यान देना फिर आप लिख सकते हो, circuit analysis करता है, भी आप यह समझो, कि current कैसे flow होता है, और एक circuit work कैसे करता है, और एक circuit में क्या-क्या required है, पेर अटेंशन यहाँ, ऑन दे बोड़ा एवरिवाइज, चलो, सबसे पहले, क्या चाहिए हमको source ना, तो हमको क्या देगा, charges, तो क्या देगा, electrical energy, कौन है वो, हां, cell or battery, तो शोलें, यहाँ पेरे बैटरी लिए है, यह battery है, है ना, यह higher, यह higher, यह लोगर है, यह battery है, यह battery, यह cell आपको charges देने वाला है, बहुत electric energy, यह आपको electric energy देने वाला है, और वो electric energy कौन लेके भागेगा, charges, भागेगा तो किदर भागेगा, किदर भी, यह energy लेके निकल पड़ा, अभी भी आप भागते हो, कई पर भागना है, तो क्या चीए उसके लिए, पैर, रास्ता ना, audio require path ना, क्या चीए आपको, तो charges है आपके पास, वो charges के वागने को तैयार भी है, और मुझे पता है कि यह charges को, electrical energy लेके, point A से point B तक भागना है, पर point A से point B तक भागने के लिए, मुझे उसको रास्ता भी तो provide करना पड़ेगा, तो भोलो, वो रास्ता में किसे provide करूँगा, with the help of, बला हम क्या है इसका नौल है, metallic wires, metal के wires, अंड़कर, यह सब क्या लगा हुआ है, यही तो है, यह सब किसमें help कर रहे है, करनंडेने में न, वायर काट दो करनंडाय का जया, तो इसमें क्या flow हो रहा है, charges, क्या लेके भाग रहा है वो, electrical energy, तो यही क्या है, रास्ता है न, charges को एक पॉइंट से दुसरोंग पहुशने का, electric current को एक पॉइंट से दुसरोंग पहुशने का, electrical energy को एक पॉइंट से दुसरोंग पहुशने का, यह रास्ता आप कट कर दो, यह रास्ता आप रोग दो, क्या charges, वह एनर्जी लेगे पहुंच वायेंगा यह पॉसिबल नहीं हमारा जो पाथ प्रोवाइडर होगा वह कौन उगा कंडक्टर इस चार्क्टर में हम झो पाथ के लिए यूज करने वाले जो हल्प करेगा चार्जेस को राष्टा देने में कि जाओ भागो और एनर्जी को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पहुंचा गया है तो देखो ऐसा सर्कृट होगा मेरा यहां से बार निकले गया है सही है अब इसमें चार्जिस भाग तो रहा है एनर्जी लेके हमारा काम क्या होता है हमारे कंपोनेंट्स को लगा दे हैं क्या लगा दे देख्ञा थोड़ी मालूम है कि दर बल्ब लगाए ना कि दर टीवी लगाए लगाए वह तो लेकर भाग रहा है ना आपने बीशन कर दे क्या अपना डिवाइस अर्य इधर से वायर निकला आप लगा देना है लाइक में एक वायर निकल के लगा दिया एक वायर निकल के मुंभा गादिया प्रोजेक्टर में हाया आपने अभी एक रास्ता रखा है कि एन नम्रोन आप नवर और आपको पता है न मेरे क्या बूलग तो अगर आप तहीं से पानी को फ्लो करवा रहे हो और वह पानी फ्लो हो रहा है और उसको दस रास्ते दिखते हैं तो क्या लगता वाटर विल सेलेक्ट सेलेक्टिव रूट्स पर एवरी रूट्स सब में घुशेगा ना पानी याकिए फ्लाइट वड़ा इसी तो आता है भाई जिस अच्छे उदर गुशता ना पानी क्या हम बच गए हमारे वानी आया ऐसा पॉसिबल नहीं है ना जितने भी पात जितने जितने पास आप उसको दोगे उतने बात में इंटर करते जाएगा सिवेकी चीज का दियानक आपको क्या करें अपड़े है पोटेंशल डिस अगर दो पानी फ्लो हो भी रहा है उसको पर जाएगा ना उससे किसमें आएगा तो पानी उपर से नीच आता है ना इनीचित ऐसे कोई-कोई एडिया ऐसे वते हैं ज्यांत पानी नहीं पौश्चाता है जहां तक नीचे अए होता है जोब सब्सक्राइब अचे मों तक आया ना पर यह आख्या ना ना तो पानी का नेश्मलों क्या है प्र हायर प्रोफथा प्रोफथा रखेंगंठ आपको एक्स्टर ना पड़ेंग और प्रोफटर लगा फोपानी को चढ़ाता नीचे से अब अब ढूर बादको वानी छोड़ता है जो इसी लिए उसको दिखे गैगे वहां लगा कि बागा वहां कि रगा दिया एक रास्ते में आपने लगा दिया एक रास्ते में अपने रजेक्टर लगा दिया एक राश्त में आपने इसी लगा दिया, चार्जिस का क्या से उसको ले ले के भागना, आया ना, और आपको क्या लगता है, ये जो आपने सूर्स रखा है, ये सोर्स जो एनर्जी देता है, वो कैसा होगा, सफिशन होगा ना, जो सब को चला पाई, ये सोर्णो, इसलिए ये े जो सोर से उसका एनर्जी काफी जाता हो गना और यह उससे काफी चाहिए धया है पीलोट जाते हो फो को असटे कमो रही थो मिदा आखटी लाइख लाइत हैसा इधर भुष्ट बुष्ट लाइत कानेक्ट में इस फैन कनेक्ट था है इधर फिर से इवर प्रोजेक्टर गसीच्ट ना इधर T 있으면 एक एसा आहा सैंब्र इस फैर वेलगां सही है और वा फॉलो भाई तो बोलो अभी चार्ज़िस यह को देगा और उसको चार्जि तो बहुत शायर चले गए कुछ चार्च चले गए कुछ चार्च चले गए लेक्तर निकले से हाउजन इलेक्ट्रों इंदर गए इंदर गए जो यह संक चला रहा है इस और दो नाइंबेल कर दो है कि लेके दियुएस वर्क कर रहे हैं ना फिर क्या होता है बोलो सबने एक शाहर इस सर्कृट में तीन चीज होती है पहले सौर्स जापका एनरजी दे यह रहा है यह हमारे वह क्या है हमारा तो दूसरा चाहिए पाथ क्या चहिए आ रास्ते चाहिए इसको भागनी की जार और वह कैसे बागता पानी की जरा ताहएं पर तीसरा चाहिए यह energy देना किसको है किसे ना किसी को देना है ना क्या चाहिए components क्या चाहिए devices clear है समझा fine तो एक search बेसे काम करता है अब यह जो रास्ता आप देते हो वह हमेश्या एक closed path होना चाहिए कैसा path होना चाहिए मानलो में दर से इसको cut कर दूआ है यह खता हो लिए तो क्या लिए दो चलेगा कि नहीं चलेगा अफ्रद दिमाग नहीं चलेगा पूरा नहीं चलेगा लोग यह निशीनलेगा ना वेधा तो या रहा था है यह लेगी यह तो पार यह लोग से ना भाई बढ़त यह लिए Εच श्क्द सेक्शन नहीं चेंब इसको तो मोलता है अब लाइव तरुटक ना और शोर्टसर्चट केसे होता है अब यह खुलाओ वायर है इदर है इसरोर नो यह का कर को दूसरा वायर चिपक गया हो तो लिए ना क्या होगा शोर्ट सब्सक्राइब आग लगी को अफूरीर है अब स्थ नोर कर् सब्सक्राइब कर दो अब दिको इसके अंदर ना एक चीज जो आपको सववल आना चाहिए बोलो हर एक डिवाइस का जो करन्ट का रिक्वार्मेंट तो चार्जिस का रिक्वार्मेंट है वो सेम होता है कि लग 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 लिमिटेड होगा ना कोई बोलेगा मैं दूर एंपेर पे काम करता है कोई तो बहुत ज्यादगी सब्सक्राइब तो मुझे आ चाहि तो स्री देला उय्टिय अ सब्सक्राइम मn कर अफेंट ज्ट जा ज्य है जतना मश्त है इंद्स पैसर्म जालेगा ना डिवाइस जाएगा ना यह सब आपको इंफोमेशन देते की नहीं के बाजय से बिजली कड़की कैसे लाइटनीं हुई प्रिज बनकर टीवी बनकर एसी पुरा घर बनकर जो बड़े बड़े डिवाइस इसका रीजन देखो क्या होता है अभी यह प्रोजेक्टर लिए फैन कह रहा है कि मुझे ना 200 एलेक्ट्रों नहीं चाहिए कि इसकने पर काम करूंगा कि मालो 200 एलेक्ट्रों आगए जलने का चांस है ना इसका पर यह कभी नहीं होता है कि इसको कंट्रोल करने वाला कोई को है और वो होता है अर्थिंग कौन होता है पता ना हर एक डिवाइस को आप अर्थिंग करते हो कि अर्थिंग का कनेक्शन निकल जाता है तो वो डिवाइस का टच करते हैं वह कभी अगर कुछ घर में काम वां किया होगा तो यह सब होने का चांस होता है अभी पता है आप वहां पे वह स्विच्छ ऑन ऑफ भी करने आ तो कभी उसमें से चिंगारी निकलती है वह क्या हो अर्थ जो है और सब वायर उसके दम जाते अथ यह आपको बहुआर जाके वह में करेक्शन को जेखो के ना उसके से वायर तो पिकुछ अर्थ पहसंद है अर्थ को चार्ज एब्सॉप करने बहुत मज़ा आता है तो वह क्या करता है चार्ज को एब्सॉप करने पहला जो मुलम ठाम दुम आनुपेा ऑपना सीखा है। एक नूटरल था एक लिव खाल को ता है है। अर्था वाईर होईर होता है.. देखो प्र इंदक हाटम कोख आया कि यह दुझें होटा कि है। छब लाइटनिक यह ना कोि गिरता लाइटनिक कोशन और होटा है। उसे भी आती चारज्ज इसके आता है लाइट निंग इसि गरता किसी आप उनियों कोई कोई पोछुना है वहां है जैसे ही आर्थ पी गिरता है वह वह तार आपको बहुत सारे चार्ज जोह जाए लगां किसी आपको अधिया सकी ही, गिवह आपकी और देटा है, और अपने यह ना उसका इफ्रेक्ट किलोमीटर सकते तो चार्ज एक्सेस हो गए अभी चार्ज अर्थ ले दे रहा है कि वह पास्ट पर जिसके वह से क्या होगा डिवाइस अब आप डिवाइस अब अब तो चलो एसा हो गया कि डिवाइस काफी वैल आउन्स हो चुप इसको बीक विजली खड़की नहीं कि यह उड़े नहीं कि इसलिए बारिश करणां पर ज्यादा करें टेलिविजन जो रिपरिंग वाले के वह रहता था घर वाले महीं पर जाते हैं कि यहीं रिपेर करो यहीं देखो वापसकर आउब होगा तुसे पहले क्यूब वाले टीवी होता थ टीवी उड़ा रेफ्रिजेटर भी उड़ता था आजकल तो काफी अंदर एसे सेंसर्स वगरा है तो यह सब चीज को कंट्रोल कर लेते हैं ठ्रिपिंग वगर हो जाता है आपने घर-घर में कभी-कभी कोई-कोई सेक्शन में ठ्रिप हो जाता है ना कि यह सेक्शन का लाइ तो सिस्टम ने डिटेक्क कर लिया तो सिस्टम ने पहली पुरा बंगर दिया तो चार्ज इसका फ्लोई रूज गया बंग आया ना भड़ा है यह सब तभी स्कूल में अब यहां बोल दो ऑल कि आपि तमान पढ़ जाना तो नया बता यार एक लेर है तो यह तो यह तरीके तो यह ऐसे ही सर्कुट हमको स्टडी करना है इंदर शाथ सही है है फाइन क्लियर है यह नहीं पर एक बता ट्यूब लाइड भी आते दे चोक वाले वह स्टार्टर वाले वह चालू करता पले जुब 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 होगा तीन चार बार पर चालू होगा बारिश में उसका भी अलगी खेल चलता था कि चालू वह भी एक आप उसके बैटिंग कर सकते हैं कि क्या लगता थे रोगा अपने घर का ट्यूब लाइड चालू होगा के नहीं होगा है वहता था ना शौक वाला है इलेक्ट्रिकल ट्यूब लाइड इसको गोला दोता है देखाए कभी अब यह रिप्लेस हो गया इस इसमें बेसिकली यूज को आपता है समी कंड़िटर यूज है समी कंड़िटर शिप्स पर सुना होगा ना चल अबी इंडिया में बड़ा कंपनी आया एसे ना गुलिया में जो गुजरात में भी स्टार्ट हो रहा है से में अट्रनेश्ण बनाने कर आज कल खोड़ा भी अ सबसे आदा आज कल जो सबसे आदा शौटेज है चीजों का तो इसमें सेमी कंड़िटर रही है इसलिए पता ना यह सब आप जब भी कार वाई को अगरा कुजी बूप करते हो तो बहुत वीटिंग होता है ना शे मैंने बाद आना एक साल बाद आना यह सार हो उनको मादा अब इंडिया ने कंपनी अभी स्टार्ट होगा इंड़स्ट्री उसका गुजरात नेक्स्टियर तो इंडिया भी उसको प्रोडूस करने लगी अधर से यूज एकोनोमिकल बूश्ट अभी यह जो एना LED जो एना LED इससे सट तो बी वन आप दो वन आप दो क्या अधर वेस तो मत बताओ अभी एड चला की बताना पड़ेगा अभी कोई भी LED का देखाए फिलिप्स का सिस्का का विप्रो यह सब होता है ना अधर हमेशा ऐसा का जाता है कि LED लगा लो आपका लाइड बिल बहुत कम आएगा इस और नो इससे बहुत साधा आप पावर बचा लोगे फैक्स का है बताएगे निया अब इस अभी तो चलो सबके घर में LED आगे अभी तो सब क्यूबलाइट बंदी हो गए तो पहले मिलत बीच में आजब बंद गया बीच में ऐसे अलग लग शेप के आते थे आइसा बना होगा अइसा बना होगा वाखड़ा यह सा अलग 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 LED बल्प का पावर कंजमशिन काफी कम होता है जिसके वैसा हमारे लाइट बिल पे काफी एक्ट होता है और आप जितने भी डि लेडी टीवी आता है यह दो को एसी पे भी जो नोटिफिकेशन आ रहा है चौबीस पच्टीज वी टेंट्रेशर है यह सब क्या है LED आपके मूबाल का स्क्रीन किससे बनता है अब एलेडी से ना पहले LCD होता था लेक्वेड क्रिस्टल डिस्प्लेए कर अभी क्या है LED जैस लेडी का पावर कंजम्शिन जो होता है वो जीडो के बड़ाब होता है तो इसको कितने घंटे बाद भी चिपका के देखो और चिपका के मतलब हात लाके देखो आपको एक नॉमिनल सा ऐसा लगेगे तोड़ा सा गर उगाए गर इतने भी घंटे बाद आपको कभी चट्का ने लगए हो लगा है कभी बल्ब का इलेक्ट्रिक बल्ब का चट्का खाया है यह बहुत सारे शूर्वी रहे हैं यहां पर कासम जो बदन में से आत्मा निकल जाती वाता ह यह बड़ी के लिए क्या चिल्ला है उसके क्या मलम लगाया है क्या करें समझ में आता है और इस साब भायानक चक्का देता हो एक 60 वैट का बल इतना पावर कंजूम करता है पता है फिर वो हेलोजन आता है वो तो लगा दो देखो रात भर तुमारा दूसरे दूमारा अभी प्रॉपर्टी निकल जाए लाइट विल के अंदर इतना महेंगा होता है क्यों इसका पावर कंजंशन पहुआ शुनों सुनों सुनों पावर कंजंशन इस यूज बड़ाबर है पर यह led काना पावर कंजंशन पहुआ हो तो क्योंकि इसमें आ ऐसा मटेरियल यूज के आग अश्य आयदानी वधर को कोई सेमी स्मिकर्णिंटर ना आपको इनर्जी दो फ़ों में जिसके एक ए έχει dal या गतर को जो present अधनी देगा और जो हीट देगा हो जो हीट टैगा हो लाइठ निट आताना अस सब्सक्राइब करने का पावर और इसी के वैसे प्रॉब्लम भी हो सकता है एक डिवाइस घीजर बहुत साथ पावर कंजूम करते है अब पूरा एक दिन छोड़ते चले आओ तो घर वाले अपने घर से निकालने के भार आयाते है कि बाबा आधा प्रॉपर्डी चला गया तो घीजर आपके घर में होगा देखो अभी तो ऑर्टोमेटिक घीजर आगया है तो स्विचों स्विचों हो जाता अपने पानी गरम बहुत बंद हो जाएगा एक टेंप्रिशर के बाद पहले घीजर ऐसे नहीं करते जाएगा कि मर जलके मरो आती चिलवालो एक पानी से अगर आप आप करके उसको दस मिंद में भूल गए और नहां कि निकल गए और अगर वह तीन चार घंटा चालू रह गया और आप भार निकल गए तो आपका जो घर है वह घर था हो जाता है क्योंकि सीधा घर ही जलाता है वह आग लग जाएगी पूरा स्विच सब टिगल जाता था और पूरा घर ही अभी तो आज कल तो बहुत टेक्नोलोजी आ गया है उसके इंद से वह स्विचिंग आ गया है पता ही कि नहीं होगा भी लोग के घर में क्या आप उसको घुमाते ह भी को बंद के चालो जाता है नॉब के साथ ही टैप के साह्त है ना और फिर वो भी आता इसंसर वाला है अपना हाथ घुमाया चालू हाथ गुमाया थो बंदद हाही है रिजाधा आमेरी चाही है इसके लिए हमारे घर पोड़ती वह यह रहे हैं अधा आधि-व्याच प्ल करें लोग निकाल है कि अलाग मस्ता मिक्शर वोले गरम अधरी अलाग कंप्लेंट निक्या वाकरूम के सेंसर लगा दिया इंदर वो फिर तो कुछ लोग ऐसे मुबाल पर चाल जाए बता है उसके मुबाल की हाथ कनेक्टर दे लादा वादा नहार उसको अचानक इधर से गुआ के पानी करम से धंडा नादा जी भार के कंप्लेंट कर रहे है कि अईसा कभी किया है कि नहीं पर जाके बहुत खट्के पड़ेगे पर ऐसे पहले बहुत कांड की है अधा पहले आपके घर में वो टेली फोन था वायर वाला मुबाइल फोन नियोता उसमेना ऐ अधा जोस के घर पे गए थे वो दोस्त नहीं तोसके दादा थे और हम दोस्ते बार बार वन्सिक्स बार नादा जी आदो पोल उटा ले पोई पोई बोलने को तयार नहीं है तादा जी परेशान नाशों बाहर ही निकाल गे रख दिया तेल लगाने जाए आईसे तब करना अधा घर पे अबड़ा एक जो दादा निकल लिए भाई हमारे पर आज लाएक है तो यह सब घीजर वगेरा में ज्यादा खर्चा होता है अब काफी कम आता है अब प्लस पता है इनका वारंटी भी काफी जादा होता है यह बल्ब लेने जावा तक्सादा दिलदार इसके बेशने वाले होते पांसाल का वरंडी शाथ साल को तुमारे मरने तक का वरंडी है हाँ हाँ क्यों चीट कंजम्शन निया ना अब खराप कैसे होगा कैसा और नो कि दिवाली में आता है पता है वो लगाते हो आप भर पे डेक्रेशन वाली लाइट होती है ना कुछ लाइट डिस्को लाइट अ इस दिवाली पर घर पर कुंसा डिस्को हो रहा है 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 इस अधर कोई अच्छी बात है और दिवाली के डिस्को लाइट देखा है अलागला प्राटन वाली वह सब पॉंसे बढ़े लेडी बल्ट ना उसका हाथ ना चटकान लगेगा पायर को लागा अचिपक जाओगी दो इस अधर आपको एक लेडी बल्ट पर पाउश्ट पता ही नहीं एक रैड एलिडी बल्ट लेने जाहोगे मार्केट हो इस अधर बड़ गाता है पूरा दो सो बलट होते ना उसके अंदर है तो फिर क्या एक रुपेगा आता है वो भी अलाग अलग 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 बनोंगा अ तो फान के डिर फांबान खाए नहीं अरिडिए अभी तो इसेशन अला हो जिए पैसा शिराले मता छो इंडिकेटर हो तो घृ कलर को जब पैसा से अदिया ड़ा और ग्यृक्ता मैं अधिक। वाइट है जाते हो स्टेशन वेशन की तरके नहीं है यह को इसमें वाइट है लेड़ी अभी यह वी रेड में आता था पूरान एसी अभी वाइट होगे है पहले तो छोटा था बल होता था ना यार ओ रेड हुआ के ग्रीन हुआ उससे समझ जाने के इस चाल वे के बलता है आपके सेट्टो बॉक्स में भी होता है रेड ग्रीन यलो यलो अलग किसको में यसा और नो यह सब किसका खेल है लेड यह भी बनाना सीख्यों आप सामीकंडेटर में लेडी बनता कैसे तो आपके इंट्रेसिंग पार्ट है प्रोइड आप कितना घान करना चाहते हो चाप अब इसके बाद हम थोड़ी वह फॉर्म लागे ना भी करते हैं अधिक अधिक से दोट्रेश्य में अधिक और जो होते हैं अधिक अधिक यह समय और इस फ्लो अफ चार्ज़स पर यूनिट अरिय पर यूनिट टाइम पासिंग फॉन एरिया इस फ्लो आप चार्ज इस पर यूनिट टाइम पासिग प्रॉन एरिया और नहीं पताए न आपको करन का फॉर्म में करो दाथा त्यू आए झाल, झाल, झाल झाल, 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 झा झाल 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 चलो डान वो क्या रहा है चलो विध्यान देना है आपे अगर यह जो एलेक्रिक करेंट है तो अगर यह जो एलेक्रिक करेंट है यह जो आप चार्ज हो रहा है तो वी डिफाइन अटर्म कॉल आइस इंटेंसिटी ओफ एलेक्रिक करेंट जिसको आप नॉर्मल तो करेंट बुला तो यह जो आए आएक्ष्वल में करेंट नहीं होता है वह आएक्ष्वल में क्या होता है इंटेंसिटी ओफ एलेक्रिक करेंट इंटेंसिटी में तो क्या ताकत ना कि कितने ताकत के साथ एनर्जी फ्लो हो रहे है और क्या ट्रांस्फरो कर रहे है एनर्जी चो वी टोक बाइब वाइब इंटेंसिटी ओ एलेक्ट्रिक करांट देनोटर भाए आगे आगे वसको करेंटी उलाने वाले बार मैं टेखनीकली इसको ड्राइन कर रहो कि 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 इंटेंसिटी ओफ एलेक्ट्रिक करण्ट सही है इस बोलो इंटेंसिटी ओफ एलेक्ट्रिक करेंट क्या होगा रेड और फ्लो और चार्ज कि पासें थ्रून अरिया कि रेट और फ्लो अफ चार्ज पासिंग द्रूर एरिया मलब फ्लो अफ चार्ज विट रिस्पेक्ट टाइम पासिंग द्रूर पर्टिकुलर एरिया इसका फॉर्मा क्या होगा आए इस इकुल टू क्यू वाइटी यस और नो यह फॉर्म बहुत जहां पर क्यू क्या है चार्ज ना टी क्या है टाइम तो करेंट इस इंटेंसिटी अब एलेक्टिक करेंट इस चार्ज अपॉन ताइम सही है अग्सी यह जो होता है ना इसस फॉर यूनिफॉर्म फ्लो यूनिफॉर्म फ्लो मतलब क्या है अग्स्टन्ट फ्लो किसके लोग आई है अग्स्टन्ट फ्लो मतलब हमेशा एक एरिया के दुरू एक गिवन टाइम में सेम नंबर और चार्ज ही आ रहा है है यूर्ट वरपार्टोम अग्स टाइर कम टृट बश्लो में दरखले आई नखर अ मतलब हम अनन एक डिवट कांटयोड अ इनननेुनिफॉर्म क्षिट यू आंग्सटन्ट में अग्सकान होता है ना, uniform flow वाला, this is called as, direct current, क्या कहते इसको, this is direct current, that is, DC, सुना गभी, AC, DC, तो DC का मतब क्या होता है, direct current, इसमें flow of charge कैसा होता है, uniform, in a particular direction, हायान, next is, इसके बार होता है, something called as a variable current, बोलो variable current में भी क्या होगा, जब भी चीज़े variable होती है, आप किसके help लेते हो, बोलो variable, जब भी चीज़े variable हो जाती है, तो आप, आपका चो time interval हो कम कर देते हो, आप किसके बार हो, इसके बार हो, जब चोटा ताइम ले रहे हो, मतलब you are talking about, add that instant, जब चोटा सा time lien, मतलब 1.1 seconds से 1.2 seconds बार ख्रैश्ना के बात करो ना यार, अब चोटा सा time lien, कि यह टाइम पर कितना करेंट है यह टाइम पर कितना करेंट है यह आई क्या हो जाएगा q by t k dq by dt that is differentiation of charge now what with respect to time यह और इसको जो अधिकर जाएगा हो एक तो एक डिद्धिक जाएगा और आल्टनेटिंग करन्न और वी सब चीज़ वेरियबल करण बोसाथ तो अल्टनेटिंग करण का वन एक जो पॉइंट वोर क्या आधे ना अप चार्ज कैसे निकल रोगा डिक्यों गाई होगा तो चार्ज कैसे निगाल होगा इंटीग्रेशन हो बट अगर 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 वेरियेवल है तो आने वाला चार्ज कैसे अपाम साथ होते रहेगा ना तो जो टाइम फ्रेम में आपको नंबर ओफ चार्जिस चाहिए हो निकाल साते हो ना तो यह तो एक लास्ट तो सब्कों बता हो गालो करेंट का यूनित क्या होते है यह कैसा पूरीट भाई ने तो सब्कों पता है ने तो जाना पड़ेगा मेरेगा अभी चल के इस दा मुंबई क्या होगा फांटामेटर कोड़िटी इस और नो इसका युनिट क्या होता है MPR ना कॉंसा युनिट है इसका MPR इह ही इस को पाला इसका CGS युनिट क्या होता है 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 कि कभी सुना नहीं आपने पहली बार सुन रहे हैं इसका CGS नुड़ते हैं क्या होता है और एक नाम होता है इसका है और आपको मारा मधार है लाइप में इसना अकेला मुण वह रही है कि यह नाम सुनके दो कुछ वर इसका कोई तो होगा है तो सही है चालो तो यह क्या होगा यह याद रुखो कन्वर्जन देखो कन्वर्जन वन अंपिर इस 0.1 अंपिर तो तेख्वा अगर इसे अगर आप सम्झो एंविसर इन वस्वर्षिट यू ना अंपिर बना यूनिट है और अंपिर शोट एक ऐसा कोई डिए इसका सीजिए इस निट बढ़ाए और एंड़े शोटा कि इतना कुछ काम नहीं आता है फिर भी पता नहीं कि दर अगर कुछ पूछ ले उंपे यहाना जीकर बता है नहीं दगर कि और ना रही है और चालो एक शीज़ आपको अगर पता होगी तो कारेंट एक व्रेक्टर को इडिए कि स्केला है अगर थे दोखो अभी नया सीपी है चार लोग मिलके बोलेगा दो स्केलार बोलना तो रेक्टर बोलेगे आवाद फूलग जाएगा इंट्रफेरंस होगा लाव कख़़ी हो सुनाई दिरहें कुछ तो आर-अर कर रहें स्केलार वेक्टर वो भी गज़र एक सिर्निफिकेंट चीज है करन्ट वार में के करन्ट इस अ फेशको फॉजड फॉट्व ह्चैण काई और क्क काई सजावर कंड़टी अ है रिजन क्या वता हो इसका ऊजन पर सब्सक्राइब के ऐक्क्त्रुट्मों करता। वैसे यह कि तुम है कि लोई दो क्पथ्या है कि यह एक सर्कृट ऐसा कि यह सबाद है यहां पर लाइक देशी कि यहां पर जा रहा है इसके दुरू फ्लू होगा यहां दो रास्ता है लुए दो ना के मालों यहां से तू कि इस ए घ्रण तया आए अरे और यहां सै ट्रिया घ्रीच यह यह समझता ना करण कैटर में किता हो गांगा यह समस्टा है तो करण कितना है ₹ अरे बबाब इधर से कुछ चाहिज आए अघर से कुछ ऑँ जाए आपके मिल गया ना तुछ साथ में आ जागे ना ऑइध तोसे परर अगेता हो गया आपर अपने परन टोतल पिराएं कैसे निखला ना तू अंगला टू प्लस इना इस वोट ताह मैं अहिए यह सिंपल कर लो, you are simply adding it by algebraic, operation कर रहो न, addition का, तो ये क्यों कॉंसे loss follow करता है, vector loss के algebraic loss, तो ये कैसा continue है, scalar के vector, simple algebraic loss को follow करते चलता है, plus minus सब कुछ होगा algebra से, clear रही है, तो इसी लिए ये scalar continuity होता है, इसका reason क्या है, we can say it follows, algebraic loss, addition, simple addition, subtraction पर काम करता है, ठीक है, वैसे चलेगे, चलो find, तो current कैसा को रिटी होता है, चलो ये note down करना फिर आगे बात करता हूँ, अगे बात करता हूँ, अगे बात करता हूँ, और खाम सी रखतर में करता है, अगे में करता हूँ प्रक्राइब गग्राइब लिए पूरा फोकस के सब्सक्राइब और डारेक्क करेंट के लिए हमारा जो सर्किट होते हो छोटास हो इस सो और डारेक्ट करने जब भी हमको प्रोवार करना होता है तो तो हम हमेशा है करते हैं सेल से बाटरीज के फारे बाटरीक्ट चरान्ट हें से जाता है तो एक क्ली ने निट्र दे अगे बढ़ते हैं प्लस यह चार्ज इस फ्लो किसमें होगा कंड़क्टर में ना कंड़क्टर मतलब क्या मैटलिक वायर्स आया ना और हमने एक चीज़ यह कहा था कि जब भी करण्ट फ्लो होता है के लिए सबसे दाना है तो कार्ट के लिए सबसे दाना निसे भी कि अधिसेसर ना इंपोरिंटर्म सम्थिंग कॉल्ड आज ड्रिफ कर अंधा और उसी का आज फोर्म लों डेराइब करेंगे अगर टाइम मिला दू थीक है और उसके पहले एक्सपेनेशन समझ लोगे पोटेंशिल डिफरेंश की रिवाड़ बहुत इंपोरिंट है यह अंडिशाट करना है कि why do we require potential difference I have a link to the other why a potential difference is required for कि एलेक्ट्रिक करेंट कि अश्वाज मालो मैं आपना एक एसा मेटलिक कंड़क्टर लेतो जहां से आद कूल के बरापर सुनना क्या बात कर रोंगा कि अब आप एसा एक मेटलिक कंड़क्टर है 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 लाइक दसी है है कि यह कैसा कंड़क्टिंग वायर उसका शेप कैसा होगा से लिंटे करना है चलो अब कुछ बात हैं आपको बेसिक पता होने चाहिए हैं केमिस्ट्री से कि देल्स है कि अगाइए कोई भी मेटल का बात करता हूंग तो इसमें धरहार यूज नमवर ओफ रिक तो आ huge numbers of Free Electrons अजो होतो है on an average एक metal में जो Electrons का density होता है That is 10 raised to 28 Electrons per centimetre cube for a week centimetre cube में1 Electrons 10 raise to 28 मतलब ऐसा बोसकते हो के Metal जो है एक metallic conductor एक metallic wire Metals में तरहा huge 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 number of Free Electrons और यही free electrons को electrical energy दे के हम भगाता है और वो electrical energy को transfer करता है, from 1.2 न जरपन, सही है? अब यज़िए ऐसा कहा जाते है कोई भी metal का net charge न जीरो होता है, और उसके over-around charge कुछ नहीं होता है, net charge जीरो क्यों होता है, तो अगर एक अटम से एलेक्ट्रों निखल रहा है तो एलेक्ट्रों का चार्ज निजिटार्ज में अब जितने ऐंड में इसके याद रखो कि नेक्ट्चार्ज इसके लिए कोई भी कंडेक्टर भी है और एनी कंडेक्टर चलो प्रिया रहा है सबको यह समय आ रहा है कि था पाइन सब्सक्राइब होगा किया अंडेशांग करना चलो अब इसमें फ्री एलेक्टोंस है एक सरौंडिंघ को अर्यांट्रांट्रांग को यह सराउंडिंग यह एनरजी और सबसे बेसिक प्राइमरी एनरजी जो नीचर प्रोएट कर सकते हैं तो यह एक अर्टेम्स को यह एकटन्स को हीट अनरजी मिलेगा यह सोर्म आव यह हीट एनलजी लेके यह इलेक्ट्रोन जो है यह मोशन करना स्टाट करें जिसमें उतितली अगर मोशन और हो रहा है इसका रीजन क्या इंडशाइन करना है चीज का रीजन यह है कि यहां पे जो Labor the रांड़ अब रेंड़ मूशन आजब वर्ल सुन इक रांड़ को आपके मंद में एक होता है कि राणडम मतल्स की और आग कुछ सजब नो होगा इसका मतलब यह है है चर्फ्रों इसको बटवर से में हरे डैरेशन कर डीस्टर्यशन कैसा है सज्सक्षाति चर्ट यह हो का अगर 50 उसी एले क्लीश इस और टो जा रहे लिए सुअगे टेर्श नह Captain K कुछ जो distribution वो कैसा होना वाला है से जसे सेट तो वी something being a random in physics. क्लियर है यहां यहां पर initially जब surrounding से energy मिल रहा है जब heat energy surrounding से मिल रहा है और atoms, atoms को छोड़ो electrons जो motion कर रहा है वो motion कैसा है in a particular direction के random वाल इस रंडम न हे जो शुझ कोशन यहां पर जा रहे हैं हिर तो यह एक मैं लेविपनर यहां पर जा रहे है हिस यह उनों यहां पर जा रहे like this कि सब्सक्राइब कर दो कि आपको क्या लगता है आने वाला करण्ट का कुछ ने कुछ वैली होगा कि आने वाला करण्ट जीरो होगा कि सब्सक्राइब करेंगे ना अभी आप इसको समझो टेखनी के लिए करण्ट का डेफिनेशन क्या है करण्ट का डेफिनेशन इस फ्लो ऑफ चार्ज पर यूनिट टाइम पासिंग त्रू अन एरिया सही है मलब चार्जिस को एक एरिया क्रोस करना पड़ेगा ना तब जाके आप क्या कोँगे कि Charges Flow है with respect to what time कि आप गूह पर होता क्या है what happens here शुनो शुनो शूनो पीज यहां देना है आप बोलो हर एक Electron random direction में हर एक इल्लेक्ट्रोण एक पृदिवल रा इरेक्षिन में क्योंकि V Average क्या होता है जब भी आप Average Velocity निखाज देए हो तो Average Velocity क्या होता है जितने भी यहां पे Particles है जितने भी यहां पे Electrons है सब का Speed Up Add करोगे और Number of Electrons से Divide करोगे ना बट क्यूंकि वह Velocity है क्यूंकि वह Electroported इतो आपको डाइस्टी लेना पड़ेगा एक अपड़ जयाता है जितने कहले हुआ यहां ऑनैसी क्याएं चितने भी एक अंधरेगा जिसेट्ना ना आल्यकल शमलतले क है दो आगा जिकिके शह करने से चिलो यहां लुकनेकर ज़ोगे में बड़ यह लेक्टों देने जा रहे हैं तो सही है प्लास उपर जा तो वी द्री माइनस वी फॉर ऐसा लिए डिवाद बाइफ फॉर डिवाद बाइए जो भी लेना आप सबको सेम एनर्जी मिल रहा है सबको जाने वाला स्वीड के सर आएगा सेम ना तो बोलो अगर नेट एवरेज वेलोसिटी जीरो है एलेक्रोंस का तो क्या कोई दिस्प्लेश्में फे सुल女 को भूर एक है मदो लोगन कैनल अरा नि किक फेस में कि इन eva बॉलो बही एक एरिया से पास्म नहीं हो रहे हो जिसके उसे कोई भी current नहीं है कोई भी current तो नेशर जो थर्मल एनर्जी देता है उसके वैसे charges motion करता है but overall average velocity कैसा आता है zero average displacement कैसा आता है zero जिसके वैसे overall कोई भी area के through charges pass नहीं होता है और अगर charges pass नहीं हो रहा है तो current pass होगा कर नहीं होगा क्योंको flow on charge देखी नहीं रहा है yes or no current क्या है zero so can I say due to thermal energy heat energy is there any current और किना ऐसे thermal energy के वैसे charges यहाँ तो भाग रहा है ना पर net effect क्या दे रहा है zero तो thermal energy के वैसे charges यहाँ भाग रहा है उसका velocity तो है वो वेलोसिटी को में कहते है thermal velocity कौसा वेलोसिटी क्या रखने आपको यह thermal energy के वैसे thermal velocity के वैसे current zero आते है के non zero बोलो क्या रहा है zero so what do we say कि यह जो current zero है किसके वैसे so we say that due to thermal energy yes or no that is what thermal velocity कितना रहा है current speed काफी हाई रहता है you can say it is around 10-5 meter per second electron भाग भाग पर फास रहा है बट्या फाई राइवरिश कैसा है zero distribution कैसा है zero current कैसा है zero so what do you think due to thermal energy due to thermal velocity is there any current बोलो अभी current तो नहीं आ रहा है energy के वैसे अपने आप तो current नहीं आना वाला है तो अब यहां पर तो current रही है इसके वैसे कोई current नहीं आता है अभी हमको current चाहिए लो current कैसे आता है और क्यों potential difference के दरवत पड़ता है ज्यान दिना आभी आता है pay attention here everyone on the board अब माल लो यही same conductor को आपने वायर कनेक्ट करके मतलब potential difference लगाता हो च्यान प्याटेश्यर यहां बेर टेंश्यर्ट अब इसको में क्या करने करूंगा से यह तो बैटरी ना इससे करेक्ट कर दिया ऐसा इसा हमानलो एक्सेल है यहां में प्लस माइनस यह पोटेंशल है सेल बहुत है या यह तो क्योंति है कि क्योंति है यूटरी को सेंसे क्योंति मगएग और यह थर स्रेचिंग एक क्स गौश कर जाकिए यह स्वार क्शिब ह संकति आ भी कॉण्सेट क्यन से स्ङर्चो्ब होता है नि多 चांड कर एक हैं प्री चार्ज के उपर एलेक्टिफिल क्या आपलाई करता है और फोर्स का फोर्स के वजे से क्या होता है कि क्या करता है पूश सभी है है इस फिसकी वाला तो होगा क्या वह बोलो चार्ज इसकर जा रहा है एम डेबल इस में रहा न हम्ने ऐसा का तक तर्फ पर जा रहा है कोई नीचे जा रहा है कोई राइट में जा रहा है कोई एक एक फीड काम क्या होता है बोलो और ढहले सो उनने बहुत कर देदर यहां तो है उसको अडकर अप cowboy you चार्जन जो है उसके डायेशन में आये के ना है आया ना पर निचने समय को है पोंप worked या force F is equal to QE what do we say due to E bar forces are applied on the charge सही है और बोलो force कितना होगा QE बोले यहाँ पे जो charge हो कौन सा electron है अगर आपको रूल याद होगा तो बोलो what does the rule say कि force जब negative charge को लगता है QE वो in the same direction of activity लगता है कि opposite direction यादे है रूल कितर लगएगा तो देखो अभी charge यहाँ पर है इसा देखो इधर यह charge यहाँ पर है इसा इसके पर लगना फोर्स कैसा होगा इसा ना रहाँ यहाँ ना इस और रूब तो बोले चार्ज ऐसा जा रहा था force ऐसा लागा इसका bendy ही होगा ना इसा बोले ऐसा बनोगा ना वो रिजल्टन इसका बोले ऐसा घाएसा होगा ना फ modes kya लगा फोर्स ऐ सीया ना जाया गुदो खुंते गुदो खुंते गुंतो खुंतेत ऑ्स का यह और से खोछा़ Queens लिवस्की जाएगा रेूचन इसको फोस्स लगा लगा के रिजल्टंट पना बना के घुमा ते जाएगा गा में गुमा के एक borधानगे आजाएगा ज्युक्इ और राइचन वहिस्थ है तो प् Conservation जाएगा इंदग आव गोसेरो के सब्सक्कत गें इन बड़ेशिन आ जाएगे इन दे इन अगोड़े होगा हम अगोड़े वह वहना आख वोगा शारे एलेक्ट्रों एंश दिखाएदेगा तो यह वो के नहीं दर समझ गया है अब का श्वरो अब क्या लगता है विल द एलेक्ट्रोंस कैंसल यह समझा ना तो वाद यू तिंग विल दे एलेक्ट्रोंस कैंसल आउट इस अधर नो ना विकास ना वाद आउट्ट्रोंस कैंसल आउट्ट्रोंस कैंसल आउट्रोंस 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 कैंसल ये एक्तरिक फील्ट के वजहे से फॉस क्या हो गया क्योई all the electrons all the charges all the electrons are aligned in the same direction opposite to electric field के समझया rule क्या quantity yes or know all the electrons are aligned in the same direction किसके hoje से क्या देरफॉर एभर आवरेज वहलॉसीटी इस नाट उपल जी रोना देरफॉर नेट डिस्प्लेस्मेंट इस नाट इक्वल जीरो और एकर नेट डिस्पेस्मेंट जीरो नहीं है तो आपको दिखेगा ना देखो ये एरिया लिया गर यहांक एसा अगर यह एरिया लिया इसा तो दीखे गा न एलेक्ट्रन पास होते हुए है तो गर इसे पर उनित टाइम धरा चार्ज इस पासिंद दूना तुर वाट पूर एरिया जो क्या कॉंश्चूर्ट करेगा कारें तो यह सारो तो चार्ज इसका फ्लो हो रहा है एक पॉंट से दू प्लाइब वो एनर्जी इसको आप क्या करते हो एलेक्रिक करा एक्ट्रिक कराइब नेट नेट जीरो होगा के नों जीरो होगा है पॉंट सारे एलेक्राउंस एक सेम डालेशन आप कर रहा है था किसकी मदद से इलेक्ट्रिक फील्ड एलेक्ट्रोंस को अरफ करता है तो इसा नीए कि एलेक्ट्रोंस बहुत फास जाता है और जब यह जा रहा है न तो इसको आटम से भी लड़ना बढ़ रहा है वीच में आटम से भी लड़ना बढ़ रहा है तो उसका इलेक्रिफिल्स पो मदब करके उसको खीछते तो जाएगा बढ़ उसका जो मोशन है इतनी कलना तो क्या अग्ट गाई डिफिकल्ट है तो एक अधिक बीच में आटम्स है रुखावत है बहुत पुछ है फिर यह खीच के उसको ला रहा है एक डारेशन को और फ्लोगर रहा है और क्या रहा है का रहा है बाते समझेगे आपको किनाई वावी आपने के लिए अनुड्यक्तर्व मूव सब्सक्राइब पीच में आटम्स को रोकने के लिए तो उसका मुवमेंट डिफिकल्ड है कि आसान है तो वह एलेक्टिव को बार बार खीच रहा ह इसको खीच रहा है इसके बार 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 कीच के लाना पड़ रहा है कर रहा है इसके यह चाहिता यह जो वेलोसिटी पास उसको क्या गा याता है किसकी वेशा है इसके पर सबस्क्राइब अ कर सक पर सक तो जार्म और इनरजी जे निकिश्यर दे रहा है अब हmb यह सेम आचनी और अब कर रहा है तो फोटेश्यर दिश्चिल के वाला आप कि कि आरंटिय के पोदंश कि क्रीक्रानिक इलेटेमार फोल्म शुक्त रा हुआ है उपक्रण गया है उसके अडीने में है उसके नेनम् दिर शेरानि से निफुरिफ्ट फोल्गा प्रीड मैं अग्युक्त रोट्वाचिन सेुद्व इसके वालें अगिस्थ जब किसका रोलता है तभी चाहज ने आ सकता ना और जो को अडिकाव सुद्ध वेलोसीटी होता है थार्मल वेलोसीटी और फ्रॉमल विलोसीटी क्या सब्सक्राइब क्वूछ न उपक्या मिलेगा अंपको चले तिदा फइंड, समझा अब को, चोट दो वी शेए जम नैट करन्ट सीरो नहीं होता है, ही से अड़ी पूझ से नुच आपको, यह ऐसी एन आ है, एलाख्रॉंट्रोंस आर द्रिफ्टे, थ्रू दूक्टर, in a particular direction here with a velocity called as drift velocity with a drift velocity so so about electrons you you तो अब ने लेक्ट्रोन तो इलेक्ट्रोन को आज दो वेरोसिटी तो से पहला है थार्मल वेरोसिटी अब दूसरा क्या है का वैली होता है एक एक प्रोक्सिमिली टेटेश तो फाई मीटर पर से और ड्रीफ्ट वेलोसिटी का वैली होता है तेंडेस्टू माइनस त्री मीटर पर से पर से पर फिर वह लो करन किसके वैसे आता है इसके वैसे नहीं आएगा ना यह है कौन रिस्पोंसिबल फॉर करन और किसके वैसे में करन नहीं आता है कि अच्छलो क्या रही है मालो यहां पर कि मुझे यह कतना है और आप लोग यहां पर है तो दो है यह पालो यह कि यह मैंने कंडेक्टर का पाट दिया है इसका लेंट जैने कि इसके अपने अधाए और इसका एरिया है यह एरिया प्रोस्टेशन है एक है कितना है एरिया प्रोस्टेशन कितना है ए लेंग कितना है एल आ ना सही है पाइंट चो नेश्टरस लो सक्षित है एक प्रोस्टेशन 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 रायु थे क्या जान घराम मैं और विए प्रोस्टेशन बीडिड़ु रसी अगे है यह ओक अगर लिय देतर है एक है इढुद लिए है small n number of electrons per unit volume small n क्या number of electrons per unit और अब लाखना क्या average electrons कितना देटेन इसू 28 ना और अबर अब लाखना क्या per cent ये per centimeter क्यों बोलाखना और इस पर रुट वाल्यूम ना सो आप स्माल n क्या number of electrons per unit अब राऊना चलद आप यह find out करना है कितने इलेक्ट्रान्स है इन ह neur गिवन लेंध वाटर अबर अबर अन्मर आफ एलेक्ट्रॉन अनसे म्यां इसॉ छडार येРЕक्ट्रों तो तोटल नमबर आफ एलेक्ट्रोंश in length L of the conductor तो कितना होगा यह? यह ना, यह number of electron squared volume है, total volume से multiply गर, यह खतम हो गया यह इसा, चलो यह conductor का volume क्या होगा? area into I know number of electron squared volume ना मुझे अगा, total number of electron find out करना है, पूरे conductor में तो किसे multiply करूंगा? volume से, volume जाओगा, area into length तो यह मुझे क्या देख, total number of electron versus what, total number of electron अज़े वह आप लोग यहाँ पेज़े नहीं यह होगा, total number of electron now I need to find out total charge total charge, लोगो total charge क्या होगा? pay attention here total charge दे लिया मैंने Q, क्या दे लिया? यह total number of electron है total charge चाहिए, तो total number of electron को किसे multiply करूंगा? charge of electron ना, एक electron का charge क्या होगा? E, और number of electron कितना होगा? E, N, A, L अरे क्या बोलते हो, सही है, so what is total charge of this conductor? E into N into A into L क्या भाई, समझ में आ रहे है कि नहीं, यह सो होगा होगा है, फाइन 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 क्या फाइन फाइन, पाइन पाइनन फाइन क्या होगा होगा है सुर्टिफ गोशन पांटेश तर टो गया तर इस सर्थोर सकॉन मेरल डिस्टाइगा सेडिवार्ट आ ळैस चाहिए है, so how do I find out now, drift velocity is constant velocity ना, तो खाता हो गया है, तो VD, speed is a distance upon time, uniform AC लिए, अब जोगरा बना, आगे तो VD, distance कीतना है, L ना, पूरे की दुरी जाएगा, गलें कीतना होगा, L, क्या ची आपको time ना, बोलो current का फॉर्मा क्या है, Q by T, तो T का फॉर्मा क्या होगा, Q by, I, तो ये L, और ये क्या होगा, Q by, I, fine, तो देखो अभी, ये लेखो, ये L, into what, I, upon what, Q, और Q तो है, ये रहा, तो बोलो, L, into I, upon what, ये L, ये L, गया, तो बोलो, आपको I का फॉर्मा क्या मिलेगा, I का, E, N, A, V, V, V. E, N, A, V, V, V. This is the total current, passing through the control, आय या ना, first formula for the current, Q by T, Q by T, सब को या था है, ये मेरे ये, E, N, A, V, D, E क्या है, electron charge, N क्या है, number of electrons, A क्या है, एरिया वीडी के ड्रिफ वल्वसिटी का फॉर्मल चे तो यहां से मिल जाएगा ओगी फॉर्मला से आई पॉंट इन जाए और नो जाए तो क्यों पोटेंशल डिफरेंस यह समझा तो पोटेंशल डिफरेंस नीज होगा तो सारे एलेक्ट्रोन को मोशन कैसा होगा राइंडम सब्सक्राइब पॉटेंशल को फिरेंशल डिफ्रेंस् मीशन कीलान सब्सक्राइब डिसको डिसके पीछार थे उत्व डिफरेंशल जाते अच mentions अडिसको इसके स्निफ्पन को तो यह इसका रीजन होता है सबको क्लिया रही है समझा सबको चलो यह जबी भी लेक्चर होगा तो रिवाइस करके हां ठीक है चलो रहा हुआ दिवान करना